नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं आज के 15 बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है, प्रवासी मजदूरों की मृत्यु पर अब उनके परिजनों को मिलेगी दोगुनी राशि, नीतीश कैबिनेट का बड़ा फैसला। प्रवासी मजदूरों की मृत्यु या दुर्घटनाओं के कारण मृत्यु होने पर उनके परिजनों को 2 लाख का अनुदान मिलेगा। पहला अनुदान की राशि सिर्फ 1 लाख रुपए थी। इस योजना के दायरे में बिहार के बाहर रह रहे 40 लाख अप्रवासी मजदूर आएंगे। राज्य मंत्री परिषद ने मंगलवार को इस प्रस्ताव पर अपनी सहमति दे दी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुए कैबिनेट की बैठक में 9 प्रस्तावों पर मुहर लगी। बैठक के बाद कैबिनेट विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने बताया कि प्रवासी मजदूरों की मृत्यु पर 2 लाख जबकि दुर्घटना के कारण अस्थायी पूर्ण अपंगता की स्थिति में 75,000 की जगह 1 लाख और अस्थायी आंशिक अपंगता की स्थिति में 37,500 रुपए की जगह 50,000 रुपए का अनुदान दिया जाएगा। दरअसल राज्य सरकार द्वारा बिहार के बाहर या विदेशों में असंगठित क्षेत्र में कार्य करने वाले श्रमिकों के कल्याणार्थ बिहार राज्य प्रवासी मजदूर दुर्घटना अनुदान योजना 2008 का संचालन किया जा रहा है। अनुदान की राशि का निर्धारण 1 अप्रैल 2011 को किया गया था, लिहाजा उसके प्रावधान में संशोधन कर राशि बढ़ाई गई है। स्कूलों में हाजिरी बढ़ाने को के के पाठक ने दी डेडलाइन, 50% से कम अटेंडेंस पर रुकेगा वेतन। बिहार के किसी भी स्कूल में 16 अगस्त से बच्चों की उपस्थिति 50% से कम रही तो संबंधित प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी पर कार्रवाई होगी। अब भी 8 से 10% ऐसे स्कूल है जहां बच्चों की उपस्थिति 50% से भी कम है। ऐसे में शिक्षा विभाग ने बच्चों की उपस्थिति सुधारने के लिए एक सप्ताह की मोहलत दी है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने इसको लेकर सख्त निर्देश जारी किए हैं। के के पाठक के निर्देश पर सभी जिलों के डीईओ को शिक्षा विभाग की ओर से पत्र भेजा गया है। कहा गया है कि निरीक्षण के क्रम में ये बात सामने आई है कि बड़ी संख्या में ऐसे स्कूल है जहां पर नामांकित बच्चों में से 50% से भी कम स्कूल आते हैं। निरीक्षण के बाद स्कूलों में उपस्थिति काफी सुधरी है, पर विभाग का साफ कहना है कि 50% से भी कम उपस्थिति किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है। यूट्यूबर मनीष कश्यप को पटना कोर्ट से बड़ी राहत, पेशी में इस बात की मिल गई छूट। यूट्यूबर मनीष कश्यप को पटना सिविल कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। अब उसे तमिलनाडु जेल में नहीं जाना पड़ेगा, उसे अब बिहार के जेल में ही रखा जाएगा। कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि तमिलनाडु में जरूरत पड़ने पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से उसकी पेशी कराई जाएगी। तमिलनाडु के सभी मामलों में उसे बेल मिल चुकी है। जब तक बिहार के सभी केस में उसे बेल नहीं मिल जाती तब तक उसे बिहार के जेल में ही रखा जाएगा। मनीष कश्यप के वकील शिवनंदन भारती ने इसकी जानकारी दी। मिली जानकारी के अनुसार अब उसे बेऊर जेल में रखा जाएगा।
मनीष कश्यप के वकील शिवनंदन भारती ने बताया कि कोर्ट ने आदेश दिया है कि मनीष कश्यप अब बिहार में ही रहेंगे। तमिलनाडु पुलिस को यदि जरूरत होती है तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से सुनवाई सुनिश्चित करेंगे। जज साहब का साफ साफ आदेश आया है कि चूंकि मनीष कश्यप बिहार के हैं और तमिलनाडु के केस में उन्हें बेल मिल चुका है तो वहां भेजने का कोई प्रश्न अब नहीं उठता है। बिहार में अब होगी भारी बारिश, बाढ़ जैसे हो सकते हैं हालात, मौसम विभाग का अलर्ट। बिहार के कई जिलों में आज भारी बारिश होने की आशंका है। मौसम विभाग ने इसे लेकर अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार 115.6 से लेकर 204.4 एमएम तक बारिश होने का अनुमान है। एक ओर जहां बारिश होने से किसानों के चेहरे खिल उठे हैं, तो वहीं दूसरी ओर शहरी इलाकों में जलजमाव की स्थिति उत्पन्न हो गई है, जिसकी वजह से आम लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। मौसम विभाग की ओर से बताया गया कि कल सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, सहरसा, कटिहार और पूर्णिया जिलों में भारी बारिश के साथ हल्की और मध्यम बारिश हुई है। बादलों के छाने और बारिश जारी रहने से अधिकतर शहरों का अधिकतम तापमान सामान्य से तीन से पाँच डिग्री तक नीचे आ गया है। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए बनेगी हाई लेवल कमेटी, नीतीश सरकार कर रही विचार। बिहार के नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने को लेकर नीतीश सरकार कमेटी गठन पर विचार कर रही है। मिली जानकारी के अनुसार जल्द ही कमेटी गठन पर अंतिम निर्णय लिया जाएगा। इस उच्च स्तरीय कमेटी में शिक्षा, वित्त, पंचायती राज और सामान्य प्रशासन विभाग के आला अधिकारी मुख्य रूप से शामिल होंगे। कमेटी इस बात पर मंथन करेगी कि शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाएगी। साथ ही इसमें कोई कानूनी अड़चन नहीं तो नहीं आ रही है। कमेटी की अनुशंसा के बाद राज्य सरकार उस पर अंतिम निर्णय लेगी। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए नए विकल्प पर विचार कर रहे हैं। इसी बाबत हाई लेवल कमेटी का गठन किया जा रहा है ताकि बाद में फिर से कोई विवाद न उठे और शिक्षकों का गुस्सा भी शांत हो जाए। 542 करोड़ से जुड़ेगा बिहार म्यूजियम और पटना म्यूजियम, सबवे बनाने के खर्च को नीतीश कैबिनेट की मंजूरी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता की बैठक मंगलवार को संपन्न हुई। इस बैठक में नौ एजेंडों पर मुहर लगी है। पटना म्यूजियम और बिहार म्यूजियम के बीच सब वे बनेगा। 542 करोड़ की लागत से ये सब वे बनेगा। बिहार इंटरनेशनल म्यूजियम घूमने वाले को एक साथ दोनों म्यूजियम को घूमने की सुविधा होगी। कैबिनेट अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने बताया कि ये टनल अगले तीन साल में बनकर तैयार होगा। कुल एक दशमलव पाँच किलोमीटर लंबाई की यह सबसे सबवे की चौड़ाई छह दशमलव एक मीटर होगा। सीएम नीतीश कुमार ने सोमवार को इसकी घोषणा की। उन्होंने बताया कि दिल्ली मेट्रो कॉरपोरेशन इस काम को कर रहा है। चालू वित्तीय वर्ष में बिहार सरकार 100 करोड़ रुपए जारी करेगी। वित्तीय वर्ष 2024 से 25 में 221 करोड़ रुपए जारी होगी। इसे अधिक से अधिक तीन साल में बनकर तैयार हो जाएगा।
लैंड फॉर जॉब मामले में तेजस्वी पर सुनवाई टली। 12 सितंबर को अगली हायरिंग चार्जशीट मंजूर हुई तो डेप्यूटी सीएम की बढ़ेगी मुश्किल। लैंड फॉर जॉब मामले में डेप्यूटी सीएम तेजस्वी यादव पर सीबीआई की ओर से दायर चार्जशीट पर दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में आज होने वाली सुनवाई टल गई है। 12 सितंबर को सुनवाई की अगली तारीख तय की गई है। इस मामले में सीबीआई ने 3 जुलाई को तेजस्वी के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की थी। अगली सुनवाई में ये तय होगा कि चार्जशीट एक्सेप्टेबल है या नहीं। जानकारी के मुताबिक अगर कोर्ट तेजस्वी के खिलाफ चार्जशीट एक्सेप्ट कर लेती है तो उन्हें इस मामले में जम, जमानत लेनी पड़ेगी। सीबीआई ने कोर्ट को बताया कि अभी लालू और तीन रेलवे अधिकारियों के खिलाफ मुकदमा चलने के लिए केंद्र सरकार से इजाजत नहीं मिली है। सीबीआई ने कहा कि उम्मीद है कि एक महीने में इजाजत मिल जाएगी। इसके लिए सीबीआई ने एक महीने का समय मांगा है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का नया आदेश, सरकारी स्कूलों में पिछहत्तर प्रतिशत उपस्थिति अनिवार्य, अभिभावकों को देना होगा शपथ पत्र। स्कूल में छात्र और छात्रों की उपस्थिति को लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने सभी शिक्षण संस्थाओं में पत्र जारी किया है। स्कूलों में अब पिछहत्तर प्रतिशत उपस्थिति अनिवार्य कर दी गई है। अगर इसे लेकर अभिभावकों को शपथ पत्र देना पड़ेगा। बीएसईबी की ओर से शपथ पत्र का फॉर्मेट सभी माध्यमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों व इंटर कॉलेजों को भेज दिया गया है। विद्यालय प्रशासन शपथ पत्र की प्रति छात्र छात्राओं को देगा। इसके बाद शपथ पत्र अभिभावक भरेंगे। इसमें अभिभावक को लिखना होगा कि मेरे बच्चे नियमित विद्यालय जा रहे हैं। अगर विद्यालय में पिछहत्तर प्रतिशत उपस्थिति नहीं रही और बोर्ड एग्जाम से रोका गया तो इसके जिम्मेदार हम होंगे। इसके साथ साथ शपथ पत्र में अभिभावक कहेंगे कि बोर्ड के साथ साथ अन्य प्रोत्साहन राशि भी रोक दी जाएगी, अन्य छात्रवृत्ति भी नहीं मिलेगी। अभिभावकों को बताना है कि उनके बच्चे हर दिन विद्यालय जा रहे हैं, बच्चों के स्कूल में उपस्थिति होने के जिम्मेदार अभिभावक होंगे। बिहार संग्रहालय में अब गांधी जयंती पर निःशुल्क प्रवेश। बिहार संग्रहालय में गांधी जयंती पर आम आदमी को निःशुल्क प्रवेश मिलेगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसकी घोषणा की। उन्होंने कहा कि 2 अक्टूबर 2017 को बापू के जन्मदिन पर म्यूजियम का निर्माण पूरा होगा और इसे पूरा तौर पर शुरू कर दिया जाएगा। लिहाजा इस दिन संग्रहालय में सबसे मुफ्त प्रवेश दिया जाएगा। यही नहीं, उनके लिए चाय पानी की भी व्यवस्था की जाएगी। बक्सर में चेतावनी बिंदु के करीब पहुंची गंगा नदी, घाट की सीढ़ियां पानी में समाहित, कई खेत हुए जलमग्न, नौका विहार पर रोक। बक्सर में अब गंगा नदी लोगों को डराने लगी है।
तेजी बढ़ते नदी का जलस्तर चेतावनी बिंदु के करीब जा पहुंचा है। इसके कारण घाट की सीढ़ियां नदी में समाहित हो गई है। वहीं गंगा नदी के बढ़ने से सहायक नदियां भी उफान पर है। इनका पानी अब रिहायशी इलाकों के करीब पहुंच गया है। वहीं सैकड़ों एकड़ तटवर्ती खेत डूब चुके हैं। इसके कारण सब्जी उत्पादक किसानों को काफी नुकसान हो रहा है। एक से दो दिन भी अगर पानी खेतों में लग गया तो सारी सब्जी की फसल नष्ट हो जाएगी। केंद्रीय जल आयोग के कर्मी लगातार बढ़ते जलस्तर पर नजर बनाए हुए हैं। इसका अपडेट जिला प्रशासन को लगातार भेज रहे हैं। आपको बता दें कि जिस गति से गंगा के जलस्तर में बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है, उस हिसाब से चेतावनी बिंदु तक पानी का लेवल पहुंचने में अधिक समय नहीं लगेगा। बता दें कि बाढ़ का पानी चौसा, बक्सर, ब्रह्मपुर, चक्की, सिमरी समेत अन्य प्रखंडों के गांव में सबसे पहले प्रवेश करता है। वहीं ठोड़ा और कर्मनाशा नदी में पानी बढ़ने के चलते चक्रहंसी, जरीगावा आदि गांव में फसल डूबकर चौपट हो जाती है। मुजफ्फरपुर में तेजी से फैल रहा आई फ्लू, बड़ों के साथ छोटे बच्चे भी हो रहे संक्रमित, स्वास्थ्य विभाग ने जारी किया निर्देश। मुजफ्फरपुर में आई फ्लू के मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। आंखों के संक्रमण यानी आई फ्लू से ग्रसित लगभग एक चौथाई लोगों में सिर दर्द, बुखार और चक्कर आने को भी समस्या हो रही है। इनका बुखार, सिर दर्द तो सामान्य पैरासीटामोल से ठीक हो जा रहा है, लेकिन आंखों में लालीपन और दर्द की समस्या तीन दिनों से लेकर सात दिनों तक रह रही है। इसीलिए इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग ने निर्देश जारी किया है। Civil surgeon doctor Umesh Chandra Sharma ने बताया कि जिले के सभी ग्रामीण इलाकों के सरकारी अस्पताल को निर्देश दिया गया है कि आंखों से संबंधित चिकित्सक अस्पताल में उपस्थित रहेंगे। आई फ्लू से संबंधित सभी दवाओं को भी रखने का आदेश दिया गया है। उन्होंने आई फ्लू से पीड़ित व्यक्ति को आंख नहीं मलने के लिए कहा है, काला चश्मा भी लगाने के लिए कहा गया है। अररिया में चिड़ियाघर का निर्माण होगा। 300 एकड़ जमीन चिन्हित की गई। विजिटर्स को घूमने के लिए 10 किलोमीटर लंबी ट्रक भी होगा। पटना से दोगुनी की जमीन पर अररिया में चिड़ियाघर का निर्माण होगा। जिले के रानीगंज इलाके में 300 एकड़ जमीन पर 250 करोड़ की लागत से चिड़ियाघर का निर्माण के लिए राज्य सरकार से अनुमति मिल गई है। यहाँ विजिटर्स के लिए 10 किलोमीटर तक ट्रैक भी बनाया जाएगा। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अधिकारी के मुताबिक डीपीआर तैयार कर दिल्ली स्थित सेंट्रल जू अथॉरिटी को भेजा गया था। सीजे सीजेडए की ओर से डीपीआर को संशोधित करने के लिए कहा गया है। घायल या बीमार बाघ, शेर, भालू, तेंदुआ सहित अन्य जंगली जानवरों का इलाज कराने के लिए रानीगंज में प्रवेश का दूसरा बड़ा एनिमल हॉस्पिटल बनाया जाएगा। इस दो मंजिले अस्पताल का निर्माण चार एकड़ जमीन पर होगा। अस्पताल में आधुनिक सुविधाएं होगी। जानवरों का अल्ट्रासाउंड किया जाएगा, एक्सरे मशीन भी रखी जाएगी, जानवरों की सर्जरी भी होगी। इसके लिए जानवरों के एक्सपर्ट्स डॉक्टर तैनात किए जाएंगे। पांच डॉक्टरों की टीम रहेगी। डॉक्टर 24 घंटे मौजूद रहेंगे।
वो जितनी गालियां देंगे हम उतना ही मजबूत होंगे, बीजेपी का यही संस्कार, तेजस्वी का भाजपा पर पलटवार। संसद में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान लालू परिवार को निशाने पर लेने जाने के लेकर बिहार के डिप्यूटी सीएम ने बीजेपी पर पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि पता नहीं क्या बोलते रहते हैं, इससे कुछ लेना देना है क्या। आज वहां अविश्वास प्रस्ताव पर बात हो रही है, न कि संख्या पर बात हो रही है। तेजस्वी ने कहा कि जितनी गाली दी जाती है उतना हम मजबूत होते हैं। हमारे परिवार को जितनी गालियां देते हैं परिवार उतना ही मजबूत होता है। जनता सब कुछ देख रही है, उनका यही संस्कार है। तेजस्वी ने सवाल किया कि मणिपुर मामले पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मौन क्यों है? मणिपुर जलता है तो भारत चल रहा है। मणिपुर में कैसे घटना हो रही है और क्या कार्रवाई हो रही है, ये बताना चाहिए। विपक्षी दलों को गठबंधन इंडिया के घमंडी नाम देने पर तेजस्वी ने कहा कि देखिए, इन लोगों का संस्कार यही है। दरअसल लोकसभा में आज अविश्वास प्रस्ताव को लेकर जोरदार बहस हुई। इस दौरान बीजेपी के कुछ सांसदों ने आरजेडी के साथ जेडीयू का गठबंधन बनाने को लेकर सवाल उठाया। इसके अलावा लालू परिवार को लेकर कई तरह की बातें कही। शिक्षक नियुक्ति में बड़ा अपडेट, विभागीय परीक्षा से नियोजित बनेंगे राज्यकर्मी, एमएलए से संदीप और सौरभ ने कही ये बात। बिहार में शिक्षक नियुक्ति से जुड़ी अहम खबर है। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के मामले में बड़ा अपडेट आया है। अब विभागीय परीक्षा ली जाएगी और इसी माध्यम से उन्हें राज्यकर्मी घोषित कर दिया जाएगा। वर्तमान में स्कूलों में तैनात शिक्षकों में कुछ टीईटी पास है तो बड़ी संख्या में पंचायती राज नियोजन इकाई द्वारा सीधे नियोजित किए गए हैं। ऐसे में कानूनी प्रावधानों से पेंच से मामले को बचाने के लिए विभागीय इंटरनल परीक्षा का प्रस्ताव लाया गया है। सीएम नीतीश कुमार से मिले आश्वासन के हवाले से विधायक संदीप सौरभ ने ये जानकारी दी है।